जिनको कहना है उन्हें कहने दो, अपना क्या जाता है। जिनको कहना है उन्हें कहने दो, अपना क्या जाता है। समय समय की बात है, समय सबका आता है। हेलो एंड वेलकम गाइस, स्वागत है आपके अपने YouTube channel Onlinegkgs Classes में। सो गाइस, आज के इस video में मैं आपको जीके के पॉलिटिकल साइंस से रिलेटेड एक टॉपिक्स लाया हूँ कि कौन से राज्य में लोकसभा का सीट कितना है, इसके बारे में आज जो है हम चर्चा करेंगे। इससे पहले हमने कौन से राज्य में राज्यसभा का सीट कितना है इस पे video बनाया है, जिसका लिंक जो है आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। सो गाइस, अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और कमेंट बॉक्स में बताएं कि आपको कौन से टॉपिक से रिलेटेड ट्रिक चाहिए। तो चलिए आज तो देखिए क्वेश्चंस जो है एग्ज़ाम में इस प्रकार से आएंगे कि किसी राज्य का नाम दिया हुआ रहेगा और पूछेगा कि इस राज्य में लोकसभा का सीट जो है कितना है। तो चलिए सबसे पहले हम जान लेते हैं कि कौन से राज्य में लोकसभा का सीट जो है कितना है। तो देखिए यहाँ पे उत्तर प्रदेश में अस्सी हैं, महाराष्ट्र में अड़तालीस हैं, पश्चिम बंगाल में बयालीस हैं, बिहार में लोकसभा का सीट चालीस है, तमिलनाडु में उनचालीस है, कर्नाटक में अट्ठाईस है, आंध्र प्रदेश में पच्चीस है और एमपी यानी कि मध्य प्रदेश में उनतीस है, गुजरात में छब्बीस है, उड़ीसा में इक्कीस है, राजस्थान में पच्चीस है, केरल में बीस है, पंजाब में तेरह हैं, असम में चौदह हैं, तेलंगाना में सत्रह हैं, झारखंड में चौदह हैं, छत्तीसगढ़ में ग्यारह हैं, हरियाणा में दस हैं और हिमाचल प्रदेश में चौदह हैं और उत्तराखंड में पाँच हैं। सो गाइस और भी हैं, देखिए यहाँ पे अरुणाचल प्रदेश में दो हैं, त्रिपुरा में दो हैं, मणिपुर में दो हैं, मेघालय में दो हैं, गोवा में दो हैं, मिजोरम में एक है, नागालैंड में एक है, सिक्किम में एक है। तो देखिए आज के इस वीडियोस में हम आप सब सभी राज्यों का तो ट्रिक नहीं बना बता सकते हैं, बट कुछ राज्यों का ट्रिक ज़रूर आपको बताएंगे, जिससे कि आसानी से कुछ राज्यों में जो लोकसभा का सीट है उसे आप याद कर सकें। तो देखिए हमने यहाँ पे जिसका दो दो सीट है, जैसे अरुणाचल प्रदेश, त्रिपुरा, मणिपुर, मेघालय और गोवा का, उसका एक ट्रिक बनाया है हमने, ATM square G. ATM square G का मतलब है ए से अरुणाचल प्रदेश, टी से त्रिपुरा, एम से मणिपुर और फिर स्क्वायर का मतलब दो एम होता है, यानी एक एम से मेघालय और जी।